अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस घंटी के बटन को भी दबा दीजिए ताकि आपको मेरी नई नई वीडियोस मिलती रहे और ये बिल्कुल फ्री है।
चिकन कोफ्ते की ये रेसिपी ट्राई करने के बाद आप रेस्टोरेंट के चिकन कोफ्ते तो बिल्कुल भूल ही जाएंगे। इतनी मज़ेदार बनती है ना ये कि बार बार इसे बनाने का मन करेगा। तो चलिए झटपट से बनाते हैं। बड़ी ही आसान रेसिपी है ये। तो करना कुछ ये है कि हमें चिकन का कीमा ले लेना है। अच्छा बारीक कीमा लिया है मैंने। अगर आपका कीमा मोटा है तो थोड़ा सा मिक्सी में उसे बारीक कर लें। इसमें हमें डालना है एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटे चम्मच धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, आधा छोटे चम्मच यहाँ पर मैंने गरम मसाला पाउडर लिया है, एक कप मैंने बेसन लिया है, चार बड़े साइज़ के प्याज को मैंने बिल्कुल बारीक चॉप करके लिया है, हरी मिर्च बारीक कटी हुई, हरा धनिया बारीक कटा हुआ, साथ में हमें इसमें डालना है दो अंडे। अंडे से इसमें बाइंडिंग बहुत अच्छी आती है। जब हम मटन कोफ्ते बनाते हैं तो उसमें अंडे की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बाकी चिकन के लिए हमें इसमें अंडे डालना ज़रूरी है। एक चम्मच अदरक और एक चम्मच लहसुन का पेस्ट भी मैंने इसमें डाल दिया है। अच्छे से इसे मिक्स कर देते हैं। सारी डिटेल यहाँ पर मसालों के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दी हुई है, आप वहाँ से इसे चेक कर सकती हैं। अच्छे से मिक्स करके इसका एक टाइट डो बना लेते हैं। अब ये जो हमारा बढ़िया सा चिकन कोफ्तों का मसाला बना है, इसे हम छोटे छोटे से बॉल्स बना लेंगे। यहाँ पर मैं छोटे नींबू के साइज़ की बना रही हूँ, आप अपने हिसाब से बड़े या छोटे कोफ्ते बना सकती हैं। अब एक कढ़ाई में हम तेल गरम करेंगे। यहाँ पर हमारे चिकन कोफ्तों को हमें अच्छे से गोल्डन फ्राई करना है। थोड़े थोड़े करके चिकन कोफ्तों को फ्राई करें, चलाते हुए हमें इसे गोल्डन फ्राई करना है। अगर आप चाहें तो ग्रीन चटनी के साथ इसे ऐसे ही सर्व कर सकती हैं, बड़े ही मज़े के लगते हैं ये ऐसे भी। तो अब हम इसे साइड में रख देते हैं सभी कोफ्तों को फ्राई करके और ग्रेवी की तैयारी करते हैं। तो सेम हम कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा तेल कम कर लेंगे। अब हम इसमें खड़े गरम मसाले डालेंगे। यहाँ पर मैंने सभी टाइप के खड़े गरम मसाले लिए हैं, थोड़े थोड़े लौंग, तेज़पत्ते, काली मिर्च, टोटल खड़ा गरम मसाला लिया है मैंने। मसाले हमारे तड़क गए हैं तो अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच लहसुन का पेस्ट, एक बड़ा चम्मच ही हमने डाला है अदरक का पेस्ट, साथ में हमने प्याज का पेस्ट भी डाल दिया है। यहाँ पर मैंने चार बड़े साइज़ की प्याज का पेस्ट डाला है। अच्छे से हम इसे पाँच मिनट तक भून लेंगे फुल फ्लेम पर। पाँच मिनट भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे एक छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटे चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ा सा मैंने धनिया पाउडर भी डाल दिया है आधा छोटे चम्मच के करीब। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे, फिर से हम इसे पाँच मिनट तक अच्छे से भूनेंगे।
पाँच मिनट भूनने के बाद हमारा मसाला काफ़ी बढ़िया हो गया है, बहुत बढ़िया इसकी खुशबू भी आ रही है। अब इस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे कश्मीरी रेड चिली पाउडर। इससे कलर बहुत अच्छा आता है ग्रेवी का और रेस्टोरेंट जैसा कलर आएगा। अगर आपके पास हो तो डालें, नहीं तो आप इसके बिना भी बिल्कुल बना सकती हैं। अच्छे से पाँच मिनट तक भूनने के बाद अब हम इसमें हमारे फ्राई किए हुए कोफ्ते डाल देंगे। गैस का फ्लेम हमें फुल पे ही रखना है। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। अपने हिसाब से हम इसमें पानी डाल देंगे ग्रेवी करने के लिए। साथ ही में हम इस स्टेज पे इसमें नमक डालेंगे अपने स्वाद के अनुसार। कोफ्ते में ऑलरेडी नमक है तो नमक थोड़ा सा कम डालें। मिक्स करके पाँच मिनट तक हम इसे अच्छे से पका लेते हैं। पाँच मिनट तक ढककर हमने इसे पका लिया है और आप देख सकती हैं काफ़ी मज़े के दिख रहे हैं हमारे ये कोफ्ते। अच्छे से इसको हरे धनिया से गार्निश कर देते हैं। गैस का फ्लेम अब हम बंद कर देंगे और इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। काफ़ी आसान रेसिपी है ये, झटपट से बन जाती है और इतनी ज़्यादा टेस्टी है कि आप इसे एक बार बनाएंगे तो बार बार ट्राई करेंगी। इतनी ज़्यादा अच्छी बनती है कि सब बार बार इसे मांगेंगे। मटन कोफ्ते से भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया इसका टेस्ट रहता है, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलिए। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही नई नई आसान और झटपट बनने वाली वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। And if you are English viewer then please check out our second channel cook with heart English, where you get all our recipes in English version. Thank you.